Good morning, Modern Stars. How are you all? I hope you all are enjo- fine and enjoying these online classes. Students, take out your GK books, open your chapter 16, Adventure Sports. Adventure sports का मतलब होता है बच्चों वो स्पोर्ट्स जिसमें हम मज़ा लाते हैं, कुछ एडवेंचरस करते हैं, ठीक है। ऐसे स्पोर्ट्स जो है होते हैं ओरिजिनल में भी होते हैं, बट हमें कभी इनको इस तरीके से फॉलो नहीं करना चाहिए। जहाँ पे ये होते हैं वहीं जा कर के इनको करना चाहिए। सो, आइए देखते हैं ऐसे स्पोर्ट्स कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहला होता है पैराडाइजिंग। पैरालाई इसमें क्या होता है, ये स्पोर्ट्स है आपका न्यूयॉर्क का, जिसमें हम एक काइट शेप की हॉट एयर बलून पे बैठते हैं और वो बलून जो है लाइक एंड काइट वो मूव करता है ओवरऑल द स्काई, ठीक है। इसमें जो है आप बैठ करके पूरी आपकी पूरी साइड से रोप्स लगी होंगी और वो जो है एयर में फ्लाई करता रहेगा, ठीक है। ये होता है आपका न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट है आपका बंगी जंपिंग। बंगी जंपिंग्स का मतलब होता है कि आपको एक थ्रेड से बांध दिया जाएगा और आपको फिर किसी भी ऊंचाई से, किसी भी ऊंची जगह से आपको कुदा दिया जाएगा। मे बी आपको एरोप्लेन से या हेलीकॉप्टर से ज़्यादा करके उतारा जाता है, आपको कूदने के लिए कहा जाएगा। और ये होता है बार्सिलो बेस्टोल में, ठीक है, बैरिस्टोल्स में ये ज़्यादातर पाया जाता है। सर्फिंग, सर्फिंग में क्या करते हैं, जब हाई टाइड्स आती हैं तो उनके साथ में हम वहाँ पे पानी में जो है सर्फिंग कर रहे होते हैं, पानी में आ, उसके थ्रू, स्केट्स के थ्रू हम दौड़ रहे होते हैं, उसको हम बोलते हैं सर्फिंग। और ये यूरोप का फेवरेट है एंड फेमस है। कनाडा में होता है स्किटिंग, स्किलिंग। स्किलिंग मीन्स जब आपके पास में जैसे पानी में आपके हाई टाइड्स आती है, उसी तरीके से बर्फ़ जहाँ पे आइस होती है वहाँ से जब गिरती रहती है तो उस टाइम में जब आप ऐसा काम करते हैं तो उसको हम कहते हैं स्किनिंग। राफ्टलिंग, राफ्टलिंग होता है आपका पानी में बहुत सारे लोग ग्रुप बना करके जब जाते हैं और बोट्स को चलाते हैं, हाई टाइड्स लो टाइड्स के बीच में ऊपर नीचे करते हुए बोट्स जब जाती हैं, और ये बोट्स जो होती हैं बहुत ही लाइट वेट की आपकी होती हैं, इनको हम बोलते हैं राफ्टलिंग। ओके, नेक्स्ट है आपका पैरासिलिंग। पैरासिलिंग मीन्स इसमें जो है आप पैरासूट्स के थ्रू बंधे हुए होते हैं, नीचे से भी आपको बांधा गया होता है और इसमें आप इधर उधर की पैराडाइजिंग में तो आप सिर्फ अपनी डायरेक्शन से मूव करते हैं और एयर की डायरेक्शन से मूव करते हैं, इसमें आप खुद भी मूव करा सकते हैं। सो ये होती है आपकी अटलांटिक ओशियंस में ज़्यादा करके। बुल फाइट, बुल फाइट स्पेन का बहुत ही फेमस फाइट होता है, इसमें दो बुल्स को आपस में लड़ाया जाता है।
ओके, और ये बहुत ही रिस्की भी होता है। हंकिंग, हंकिंग में क्या करते हैं हम कि ट्रैकिंग पे निकल जाते हैं। जर्मनी में लोग ऐसा ज़्यादा करके करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लोग अपनी ट्रैकिंग के लिए अपने आप को कहीं भी एक अलग जगह पे ले जा कर के वहाँ जंगलों में, पहाड़ों पे ऐसी जगह ले जाते हैं और खुद वहाँ पे कुछ दिन रहते हैं। ये सारी चीज़ें जो ये सारे स्पोर्ट्स हैं ये इनके लिए एडवेंचरस होते हैं, ये इनको करने में इनको बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, एडवेंचर मिलता है, इसलिए ये इसे ऐसा करते हैं। सो I hope आपको समझ में आए होंगे। आइए इसकी एक्सरसाइज करते हैं। सो फर्स्ट एक्सरसाइज है आपकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की, ठीक है। In adventure sports originated in New York, New York में ओरिजिनेट होने वाला Adventure Sports कौन सा है? तो वो है आपका पैराग्लाइडिंग, ठीक है। पैराग्लाइडिंग जो है वो न्यूयॉर्क में होता है। The famous adventurous sports originated in Europe, तो सफरिंग, सफरिंग कहाँ होती है? यूरोप में होती है। नेक्स्ट क्या है? बुल फाइट, बुल फाइट जो है आपकी कहाँ की है बेटा? स्पेन की है। नेक्स्ट है आपका जंग bungee jumping, bungee jumping is in Bris Bristol Bristol, ठीक है। ब्रिस्टोल्स में ये होती है बंजी जंपिंग। मैंने आपको बताया था ना, जहाँ से पैराशूट से या किसी एरोप्लेन से या किसी ऊंची जगह से आपको जहाँ से कुदाया जाए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका rafting is originated at, rafting जो होती है वो होती है आपकी योमिंग में। नेक्स्ट है which is the reason best suits to hiking, hiking के लिए माउंटेन्स पे लोग ज़्यादा जाते हैं, ठीक है। मैंने आपसे बताया ना हाइकिंग के लिए कहाँ जाते हैं लोग, माउंटेन्स पे जाते हैं। यहाँ पे आपको फिगर्स दिए हुए हैं और उनको देख करके आपको बताना है कि ये कौन सा Adventure Sports है। So first is D, that is this bungee jumping, C bull fight, E surfing, A paragliding, F and para, parasailing B. So I hope आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इस एक्सरसाइज को फिल करिएगा और Adventure Sports को देख करके आप इनको एंजॉय करिएगा। कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बताएंगे। और आज आप अपनी जीके की कॉपी में आपको राइट करना है, आपको अपनी जीके की कॉपी में क्या राइट करना है मैं ये बताती हूँ। आपको ये एक्सरसाइज जो है अपनी जीके की कॉपी में राइट करनी है, ठीक है। आप ये एक्सरसाइज अपनी जीके कॉपी में राइट करेंगे और मुझे फिर व्हाट्सएप ग्रुप पे सेंड करेंगे। सो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day. I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा।